नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस नुस्के में मैं आपको एक ऐसा हॉममेट रेमेडी आयरुवेद्धि घरिलू उपाई बताऊंगा यह उपाई आपके चैरे की सालो साल पुरानी जुर्यां और चैरे के काले निसान साथ ही आप चैरे के पिंपल्स को रिमूब करके आपके चैरे को इतना गोरा चमतदार बनाएगा कि दोस्तों आप खुद देखकर धंग रहेंगे काफी असरदाल उसका है इसमें जो भी चीए है इस्तमाल की एक दम नेचुरल ही चीए है तो चली दोस्तों जानते हैं क्या इन उसका दोस्तों इसके लिए आपको यहांपर सबसे पहले खाली कट्रों में लेना है एक चमज बेशन जो कि आपको यहांपर एक चमज इसमें बेशन लिया हुआ है फिर दोस्तों आपको दूसरी चीज़ यहांपर लेनी होगी दोस्तों वह दोस्तों यहांपर नीम का पाउडर दोस्तो आपको इसमें नीम का पाउडर ले रहा है, जो कि आपको यहाँ पर एक चम्मच इसमें नीम का पाउडर इस तरीके से एक कर लेना है, नीम का पाउडर लेने के वादने दोस्तो फिर आपको यहाँ पर तीसी चीज़ जो इसमें लेनी है, वो दोस्तो गुलाब जल, दोस्तो आपको इसमें दो चम्मच गुलाब जल के लेने हैं। गुलाब जल हमारे चैरे के लिए काफी याला फाइदमन होता है। यह हमारे चैरे पर एकदम क्लींजिंग का काम करता है। हमारे चैरे के अंदर जितनी भी धूल मिट्टी गंध्री होती है, सबको भार निकालता है। गुलाब जल लेकर दोस्तो फिर आपको यहापको तिससी चीलज में लेनी होगी दोस्तो risks वह है, सहर। आपको इसमें 15ías सहर चम्मच मिलाना है। सहर लेकर दोस्तों फिर आपको इन तीनों चीयों को आपस में अच्छे से मिक्स करना है इस तरीके से दोस्तों ये मिक्स होके आपका एक गाड़ा पेश्ट बनके त्यार हो यागा दोस्तों फिर से जो लगाने का तरीका है वो ये आप उंगलियों की मदब से इस तरीके से स्पेष्ट को लेगा अपने चेरे पर इस तरीके से एपलाई करें दोस्तो नीम का पाउडर हमारे चेरे के लिए बहुती याला फाइदमन होता है यह हमारे चेरे के जितने भी दयाद दब्बे पिंपल्स होते हैं उन सब को रिमूब करता है और हमारे चेरे को काफी स्वास्त रखता है और बेशन हमारे चेरे के लिए काफी फाइदमन्द है बेशन हमारे चेरे की जितने भी काली तुचा होती है मिरत कोशका होती है उन्हें भार निकालता है हमारे चेरे को गोरा चमकदर बनाता है तो दोस्तों आपको इस तरीकी से इस पेस्ट को लगा कर कम से कम 20 मिनट के कर साफ कर देना है इस उपाय को आप हपते में एक बार इस्तमाल करें एक बार के इस्तमाल से यह आपका चेरा काफी गोरा चमकदार और सुन्दर दिखने लेगा तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आया होते हैं से ज्यादा से अपने दोस्तों है शेयर करें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे की नएने वीडियो आप तक पहुंशते रहें मैं आपके लिए फिल आओंगा अचासर वीडियो तब क्ली दूस्तो बाइ बाइ